आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए फ़र्स्ट ईयर के, यानी कि बीए प्रथम वर्ष के सेकेंड सेमेस्टर, द्वितीय सेमेस्टर के मध्यकालीन इतिहास के एमसीक्यू टाइप के एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन आंसर के बारे में। और वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ एमसीक्यू यानी कि ऑब्जेक्टिव बेस पे होने वाली हैं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चलिए आते हैं मेन मुद्दे पे। तो आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि अलाउद्दीन खिलजी जलाउद्दीन के किस भाई का पुत्र था? क्वेश्चन समझिए, कंफ्यूज करने वाला है। क्वेश्चन कह रहा है कि अलाउद्दीन अलाउद्दीन जो खिलजी है, ये जलाउद्दीन के किस भाई का पुत्र था? तो ध्यान से इसका उत्तर सुन लीजिए। ठीक है, शिहाबुद्दीन मंसूर खिलजी का पुत्र था। अगला क्वेश्चन है कि अलाउद्दीन के चार भाइयों में किस ठीक है, अलाउद्दीन के चार भाइयों में किस एक का वर्णन इतिहास में उपलब्ध होता है, जिसके बारे में इतिहास के बारे में बताया गया है, इतिहास के अंदर उसको डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है, अल्लाह और इतिहास में उसकी जानकारी उपलब्ध है, तो ध्यान रखेंगे उनका नाम है अलमास बेग का, ठीक है, सही जवाब बी होगा, यानी कि बा नंबर, ठीक है। अगला है कि सुल्तान जलाउद्दीन ने गद्दी पर बैठने के बाद अलाउद्दीन को उपाधि दी थी कौन सी? तो उन्होंने उनको उपाधि दी थी अमीर ए तुजक की, ठीक है, अमीर ए तुजुक की, तुजुक की, ओके, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि गद्दी पर बैठने से पूर्व अलाउद्दीन खिलजी कहाँ का सूबेदार था? तो ध्यान रखेंगे, जब वो गद्दी पर बैठा उससे पहले जो अलाउद्दीन खिलजी था वो सूबेदार था, लेकिन सूबेदार तो था लेकिन कहाँ का सूबेदार था? तो ध्यान रखेंगे कड़ा मनिकापुर का वो सूबेदार था। सा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि खिलजी साम्राज्यवाद की सफलता के लिए अलाउद्दीन में कौन से कदम उठाए? अलाउद्दीन ने कौन से कदम उठाए आपको बताना है। ध्यान रखेंगे, अलाउद्दीन ने कठोर शासन स्थापित किया, नवीन राज्यों को मतलब कि नए नए राज्यों पर विजय प्राप्त किया, ठीक है, राज्यों को विजय किया और षड्यंत्रीकारी और विद्रोही सरदारों का दमन किया, ठीक है। तो ये सभी कदम उठाए हैं अलाउद्दीन के द्वारा, इसलिए सही जवाब द नंबर होगा और प्रयुक्त में से सभी। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि अलाउद्दीन अलाउद्दीन की उत्तर भारत की विजयों में प्रमुख सहयोगी कौन था? मतलब जब वो विजय प्राप्त करते थे किसी भी राज्य पर या फिर किसी युद्ध में, ठीक है, तो वहाँ पर उनका सहयोग करने में मदद करते थे, ठीक है, उलूग खां और प्लस नुसरत खां, ठीक है, नुसरत खां, ये दोनों थे, इसलिए सही जवाब सा होगा। अगला कि अलाउद्दीन के शासनकाल में, जब अलाउद्दीन का समय था, उसका शासनकाल था, उस समय दक्षिण विजय का प्रमुख श्रेय किसको जाता है? यानी कि दक्षिण विजय का प्रमुख श्रेय है वो किसको जाता है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा मलिक काफूर को जाता है, सही जवाब आ होगा। अगला क्वेश्चन कि अलाउद्दीन ने अपनी विजयों से प्रोत्साहित होकर प्रसन्न होकर उपाधि धारण की थी कौन सी? तो ध्यान रखेंगे उन्होंने सिकंदर द्वितीय की उपाधि धारण की थी। बा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि खराज गुजर का अर्थ क्या होता है? तो खराज, ठीक है, गुजर का जो अर्थ होता है, ध्यान रखेंगे, वो होता है कर देने वाला, यानी कि कर देने वाला आप लोग समझते ही हैं, ठीक है, अच्छे से। टैक्स, ठीक है, यानी कि टैक्स, आप लोग जानते हैं टैक्स, और हिंदी में कर बोलते हैं। अगला है कि नासिरी, ठीक है, नासिरी आमिर उल मुमनिन का तात्पर्य क्या है? मतलब कि नासिरी आमिर उल मुमनिन का मतलब होता है, ध्यान रखेंगे, खलीफा का नाइब। सा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि अलाउद्दीन का पूर्णतया विश्वास था किस चीज़ में? तो उसका पूर्णतया यानी कि पूरा जो विश्वास था वो निरं, ठीक है, निरंकुश राजतंत्र में था, इसलिए सही जवाब आ होगा, ध्यान रखेंगे, निरंकुश राजतंत्र पर था उसका पूर्ण विश्वास, पूरा विश्वास। अगला कि अलाउद्दीन के सत्ता ग्रहण करने, अलाउद्दीन के सत्ता ग्रहण करते ही राज्य में कितने प्रमुख विद्रोह हुए? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ध्यान रखेंगे। तो चार विद्रोह हुए थे, सही जवाब इसका सा होगा। अगला कि अलाउद्दीन ने विद्रोहों के दमन हेतु तो कितने अध्यादेश अध्यादेश जारी किए हैं? तो अलाउद्दीन ने विद्रोह के दमन हेतु जो अध्यादेश जारी किए हैं उनकी जो संख्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, वो है चार, सही जवाब होगा आ नंबर। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भारतीय इतिहास में भी खुद और मुकदम ऐसी निर्धनता की स्थिति में नहीं पहुँचे, किस इतिहासकार ने लिखा है ये बात? तो ये जो बात है भारतीय इतिहास में भी खुद और मुकदम ऐसी निर्धनता की स्थिति में नहीं पहुँचे, ये जो इतिहासकार ने लिखा है उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, उनका नाम है डॉक्टर यू एन डे. बा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि अलाउद्दीन ने कौन सी भूमि लोगों से छीन ली थी? तो अलाउद्दीन ने भूमि छीन ली थी और वो जो भूमि छीनी थी वो आ, मिल्क में प्रदत्त से, इनाम व इदारत में प्रदत्त में और वक्फ में प्रदत्त से, तो इन सभी से छीनी थी, इसलिए सही जवाब दा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि हिंदुओं की दयनीय स्थिति का सबसे भयंकर वर्णन किसने किया है? तो हिंदुओं के दयनीय स्थिति का सबसे बहुत बड़ा या फिर भयंकर वर्णन किया है बर्नी ने, सही जवाब आ होगा। अगला क्वेश्चन है कि दीवान ए, ठीक है, मुस, ठीक है, मुस्तख राज से, मुस्तख राज से तात्पर्य किस विभाग से है? तो इसका जो तात्पर्य है वो राजस्व विभाग से है, जिसको आप लोग क्या बोलते हैं इंग्लिश में, रेवेन्यू डिपार्टमेंट, ठीक है, सही जवाब बा होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि किस इतिहासकार ने अलाउद्दीन की राजस्व नीति की आलोचना करते हुए लिखा है कि यह नीति आत्मघाती थी क्योंकि उसने सोने के अंडे देने वाली मुर्गी को मार डाला।
तो सही जवाब इसका होगा डॉक्टर ताराचंद्र। ठीक है, अगला क्वेश्चन कि सेना में सुधार के लिए अलाउद्दीन ने किस प्रथा को प्रारंभ किया था? तो सेना में जो कंडीशन थी उसको सुधारने के लिए और अच्छा करने के लिए उन्होंने जो प्रथा प्रारंभ की थी वो थी सैनिकों की हुलिया लिखने की और प्लस घोड़ों को दागने की। ये दो इन्होंने प्रथा प्रारंभ की थी, इसलिए सही जवाब सा होगा। ये दोनों की थी, पहली और दूसरी, इसलिए सही जवाब सा होगा। अगला प्रश्न है कि बाजार नीति का प्रमुख अधिकारी जाना जाता था। तो बाजार नीति का जो प्रमुख अधिकारी होता था उसको जाना जाता था दीवाने रियासत अथवा सहना ए मंडी के नाम से। सही जवाब आ नंबर होगा। अगला क्वेश्चन है कि अलाउद्दीन की बाजार व्यवस्था का उद्देश्य क्या था? तो अलाउद्दीन ने जो बाजार व्यवस्था चालू थी, चालू की थी, इसका जो उद्देश्य था राज्य का हित, यानी राज्य में रहने वाले लोगों का हित। ठीक है, अगला प्रश्न है कि कुतुबुद्दीन मुबारक शाह के काल में बाजार नियंत्रण नीति की असफलता के क्या कारण रहे कि बाजार जो नियंत्रण था वो नीति जो थी वो पूरी तरह सफल नहीं हो पाई। तो असफलता का जो कारण था वो था कुतुबुद्दीन ऐबक की साम्राज्य विस्तार की अनिच्छा, मंगोल आक्रमण का भय न होना, सुल्तान का युद्धों की अपेक्षा स्त्रियों से लगाव, ये प्रमुख कारण थे असफलता के, इसलिए सही जवाब दा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला कि अलाउद्दीन के गुजरात पर आक्रमण के समय वहाँ का शासक कौन था? तो जब अलाउद्दीन ने गुजरात पर अटैक किया, आक्रमण किया, तो उस समय वहाँ का जो शासक यानी कि राजा था वो था कर्ण बघेला। सही जवाब सा होगा। अगला है कि रणथंभौर के अभियान के दौरान अलाउद्दीन का सेनापति मारा गया था, उसका क्या नाम था? तो उसका नाम था नुसरत खां। सही जवाब बा होगा। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि अलाउद्दीन चित्तौड़ के किले पर अधिकार करने में सफल हुआ किस सन में? तो अलाउद्दीन चित्तौड़ के किले पर अपना अधिकार करने में सफल हुआ था तेरह सौ नौ ईस्वी में, सॉरी तेरह सौ तीन ईस्वी में। सही जवाब इसका आ नंबर होगा तेरह सौ तीन ईस्वी में। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि पद्मिनी की कथा का वर्णन किया है कौन से प्रमुख कवि ने, लेखक ने? तो पद्मिनी ए, का जो कथा का वर्णन किया है उनका नाम है मलिक मोहम्मद जायसी, जिनको आप लोग जायसी के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है कि जालौर की विजय के लिए अलाउद्दीन ने किसकी नेतृत्व में एक विशाल सेना भेजी थी? तो उनका नाम है कमलुद्दीन गुर्ग। ध्यान रखेंगे, कमलुद्दीन गुर्ग उनका नाम है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, दा नंबर सही इसका उत्तर होगा। बढ़ते हैं अब अगले प्रश्न की ओर। अगला क्वेश्चन ये है कि भारत में तुगलक वंश का संस्थापक कौन था? ये 2022 में मतलब प्रश्न आया भी है, तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बा गयासुद्दीन तुगलक। भारत में तुगलक वंश का जो संस्थापक था, इसकी शुरुआत जो की थी वो गयासुद्दीन तुगलक ने की थी, इसलिए सही जवाब बा होगा। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस शासक ने खुर, ठीक है, खुद तो, ठीक है, खुद तो और मुकदमों के पुराने अधिकारों को बहाल कर दिया था किसने? तो उनका नाम था गयासुद्दीन तुगलक। इन्होंने ही इस नीति को, इस सिस्टम को बंद कर दिया था, ठीक है, या फिर इसमें समस्या पैदा कर दी थी कि ये ना हो। अगला है कि दिल्ली दूर है का नारा किस सुल्तान से संबंधित है? यानी कि दिल्ली दूर है, ये कौन से सुल्तान ने ये नारा लगाया था या बात कही थी? तो उनका नाम है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, गयासुद्दीन तुगलक ने नारा दिया था। आ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि इन ऑप्शनों में से किसका कथन है कि मोहम्मद बिन तुगलक देवगिरी को अपनी राजधानी इसलिए बनाना चाहता था क्योंकि यह साम्राज्य के केंद्र में स्थित था, यानी कि बीचों बीच में स्थित था, इसलिए उसको बनाना चाहता था। और ये जो बात है ये जियाउद्दीन बर्नी कहते थे या फिर उन्हीं का यह कथन है, ध्यान रखेंगे। अगला है कि सुल्तान मोहम्मद तुगलक द्वारा दौलताबाद को अपनी नई राजधानी बनाए जाने का क्या कारण था? तो उसका जो मुख्य कारण था, ध्यान रखेंगे, वह नगर, यह नगर साम्राज्य के केंद्र में था। मतलब मुख्य कारण यही था, इसलिए वो राजधानी बनाए, बनाना चाहता था कि वो जो नगर था वो साम्राज्य के बीचों बीच सेंटर में था, यानी कि केंद्र में था, इसीलिए सही जवाब इसका आ नंबर होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि मोहम्मद बिन, सॉरी मोहम्मद बिन या फिर यहाँ पर बिन लिखा है, ठीक है, तुगलक अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ ले गया था? तो मोहम्मद, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक जो था ये अपनी राजधानी को दिल्ली से, ठीक है, ध्यान रखेंगे, दौलताबाद ले गया था, दौलताबाद की ओर ले गया था, वहीं पर ले गया था, मतलब कि मुख्य इसका दौलताबाद लगा, वहीं पर इसने अपनी, ठीक है, जो राजधानी बनाई। अगला है कि मोहम्मद तुगलक द्वारा चलाई गई संकेतिक मुद्रा किस धातु की थी? मतलब कि जो मुद्रा उसने चलाया था वो किस चीज़ की बनी थी? तो वो थी तांबा की। सही जवाब इसका होगा सा नंबर, ध्यान रखेंगे। अगला है कि भारत में सर्वप्रथम संकेतिक मुद्रा का प्रचलन किसने किया था? तो उस प्रमुख महान शासक का नाम था मोहम्मद बिन तुगलक ने ही भारत में सर्वप्रथम संकेतिक मुद्रा का प्रचलन या फिर शुरुआत किया था। सही जवाब दा होगा मोहम्मद बिन तुगलक। अगला है कि अमीरान ए सदाह का उत्पीड़न करने वाले सुल्तान का क्या नाम था? तो उसका नाम था मोहम्मद बिन तुगलक। सही जवाब सा होगा। अगला प्रश्न है कि दीवान ए आमिर कोही नामक विभाग जो कृषि से संबंधित था, ये स्थापित किया था किसने? तो ये स्थापित किया था मोहम्मद तुगलक ने, ध्यान रखेंगे, मोहम्मद तुगलक बिन ने, ये फिर मोहम्मद बिन तुगलक ने। सही जवाब इसका क्या होगा? ऑप्शन नंबर बताइए, द नंबर।
ठीक है, एक मिनट, हाँ सल, एक मिनट, एक मिनट, द नंबर सही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सल्तनत काल के शासकों में से किसने दीवान ए खैरात का प्रारंभ किया था? तो सही जवाब इसका हो जाएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, फिरोज शाह तुगलक ने। सा नंबर सही जवाब होगा। सल्तनत काल के शासकों में से किसने दीवान ए खैरात का प्रारंभ किया था? तो दीवान ए खैरात का जो प्रारंभ है वो फिरोज शाह तुगलक ने किया था। सही जवाब इसका होगा सा नंबर। अगला है कि बली और अमीर के पदों को किसने पृथक किया? तो बली और अमीर के पदों को जिन्होंने पृथक किया उनका नाम है मोहम्मद बिन तुगलक। सही जवाब बा होगा। अगला है कि सल्तनत काल में दार उल सफ़ा होता था कौन? तो ध्यान रखेंगे एक चिकित्सालय होता था, ठीक है, जहाँ पर ट्रीटमेंट होता था, इलाज, चिकित्सालय। सही जवाब आ होगा। अगला है कि इब, ठीक है, इब्न बतूता, ठीक है, इब्न बतूता के रेहला में किसके शासनकाल का वर्णन किया गया है? तो ध्यान रखेंगे सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द मोहम्मद बिन तुगलक का। अगला क्वेश्चन है कि मोरक्कन यात्री, ठीक है, इब्न बतूता को किसने शासनकाल में दिल्ली का प्रमुख काजी नियुक्त किया गया? दिल्ली का प्रमुख काजी नियुक्त किया गया किसको? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर मोहम्मद बिन तुगलक। अगला है कि इब्न, ठीक है, इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया? तो सही जवाब इसका भी हो जाएगा ऑप्शन नंबर शाह मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में। अगला कि मोहम्मद तुगलक के शासन काल में भारत आने वाला विदेशी यात्री कौन था? इन ऑप्शनों में से जो ऑप्शन दिए गए चार, तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर शाह इब्न बतूता था। अगला है कि सुल्तान मोहम्मद तुगलक के शासन क्षेत्र को हिंद और सिंध शब्द का प्रयोग किसने किया है? तो उस प्रमुख विद्वान का नाम है, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उनका नाम है, बताइए कमेंट सेक्शन में, इब्न बतूता ही उनका नाम है। वन नंबर सही जवाब होता है। अगला है कि निम्नलिखित में से दिल्ली का कौन सा पहला सुल्तान था जिसने होली का त्यौहार मनाया? और बहुत ही प्रमुख क्वेश्चन है, जान लीजिए, आप तक, आप अभी तक आप नहीं जान रहे थे लेकिन आज जान लीजिए, उसका नाम था मोहम्मद बिन तुगलक। सही जवाब बा होगा। अगला कि कौन सा दिल्ली सुल्तान हिंदू योगियों और मुस्लिम फ़कीरों के साथ बातें की है? तो इनका भी नाम है प्रमुख जो हमारे, ठीक है, इतिहासकर्ता हैं और हमारे इतिहास में इनका बहुत बड़ा नाम है, ठीक है। सही जवाब इसका भी हो जाएगा ऑप्शन नंबर शाही मोहम्मद बिन तुगलक। अगला प्रश्न है कि तारीख़ ये फिरोजी शाही का लेखक कौन है? तो तारीख़ ये फिरोजी शाही, फिरोज शाही, सॉरी फिरोज शाही का जो लेखक है उनका नाम है, ठीक है, जिया, ठीक है, जियाउद्दीन बरनी। सही जवाब दा होगा। अगला है कि ए, फुतुहाते फिरोज शाही का लेखक कौन है? तो फुतुहाते फुतुहाते जो ध्यान रखेंगे, फुतुहाते फिरोज शाही का जो लेखक है वो फिरोज तुगलक है, सही जवाब आ होगा। अगला प्रश्न है कि दिल्ली के एकमात्र सुल्तान जिसने अपनी आत्मकथा लिखी वो कौन था? तो दिल्ली के एकमात्र सुल्तान जो अपने आप की जो कथा अपने बारे में जो स्वयं उसने लिखा है, ठीक है, आ, उनका नाम है फिरोज तुगलक, सही जवाब बा होगा। अगला है कि मोहम्मद तुगलक ने किस वर्ष अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद में परिवर्तित की थी? तो वो समय था, ठीक है, तेरह सौ छब्बीस या फिर तेरह सौ छब्बीस से और तेरह सौ सत्ताईस के बीच का, ठीक है, सही जवाब दा होगा, ध्यान रखेंगे। ओके, फिर से क्वेश्चन है कि मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी दिल्ली से दिल्ली से ले गया था कहाँ पर? तो आप सभी जानते हैं वो ले गया था दौलताबाद। अगला कि दीवान अमीर कोही का संबंध किस क्षेत्र से था? तो दीवान आमिर कोही का जो संबंध था, ठीक है, वो था कृषि विभाग से, यानी कि एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि किस दिल्ली सुल्तान के दरबार में जिन प्रभु सूरी तथा राजशेखर नाम के दो जैन विद्वान थे, वो कौन सा दरबार था या फिर कौन से सुल्तान का दरबार था? तो वो था मोहम्मद बिन तुगलक का, सही जवाब सा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि फिरोज शाह तुगलक ने किसकी स्मृति चीर अस्थाई रखने के लिए जौनपुर नगर की स्थापना की थी? तो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा शाह मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सर्वप्रथम ब्राह्मणों से जजिया पर, ठीक है, जजिया कर वसूला था, यानी कि टैक्स। तो उस प्रमुख सुल्तान, देखिए सुल्तान ने सर्वप्रथम ब्राह्मणों से जजिया टैक्स वसूला था, ठीक है। तो उस प्रमुख जो सिकंदर है बोल सकते हैं, शासक है, उसका नाम है फिरोज शाह तुगलक, सही जवाब दा होगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सिंचाई कर यानी टैक्स लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान था, जो सिंचाई पर टैक्स लगाने लगा था? तो उसका नाम था फिरोज शाह तुगलक, ठीक है, जिसने सिंचाई पर भी टैक्स लगा दिया, कर लगा दिया, सही जवाब होगा शाह नंबर फिरोज शाह। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि दिल्ली का कौन सा सुल्तान अशोक स्तंभ को दिल्ली लाया था? तो उस प्रमुख सुल्तान का नाम था, ध्यान रखेंगे, जिन्होंने सुल्तान अशोक ठीक है, अशोक स्तंभ को दिल्ली लाया था, उनका नाम फिरोज शाह तुगलक था, ध्यान रखेंगे, सही जवाब आ होगा। अगला है कि तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था, किस वर्ष किया था? तो उन्होंने सन तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी में किया था, सही जवाब बा होगा। अगला है कि निम्न में से सुल्तानों में से कौन गुलामों के कल्याण के लिए किए गए कार्यों के लिए जाना जाता है? तो उस प्रमुख सुल्तान का नाम है, ठीक है, फिरोज शाह, सही जवाब आ होगा। अगला है कि दिल्ली सल्तनत के इतिहास में किस राजवंश ने सबसे लंबी अवधि तक मतलब सबसे ज़्यादा शासन किया है? दिल्ली सल्तनत सल्तनत के इतिहास में सबसे ज़्यादा शासन करने वाला कौन सा? हाँ ठीक है, सुल्तान है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर तुगलक वंश। तुगलक वंश बहुत दिनों तक शासन किया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि पीर, ठीक है, मोहम्मद तैमूर का रिश्ता या फिर तैमूर रिश्ते में क्या लगता था? तो पीर मोहम्मद तैमूर जो है वो रिश्ते में पौत्र लगता था। सही जवाब सा नंबर होगा। अगला है कि फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित दान विभाग किस नाम से जाना जाता था, जहाँ पर लोग दान कर सकें, ठीक है। तो उसको दीवान एक खैरात के नाम से जाना था, जाता था। The number सही जवाब होगा। अगला है कि मोहम्मद बिन तुगलक ने किस नाम से कृषि विभाग की स्थापना की है, ठीक है। तो उन्होंने जिस नाम से कृषि विभाग की स्थापना की है उसका नाम है दीवान ए अमीर कोही, ठीक है। सही जवाब दा होगा। अगला है कि तुगलक वंश की स्थापना कब हुई थी? तो सिंपल सी बात है, तुगलक वंश की जो स्थापना है वो सन तेरह सौ बीस ईस्वी को हुई थी, 2022 में रिपीटेड है। अगला है कि मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा राजधानी परिवर्तन किस सन में किया गया था? तो ये किया गया था तेरह सौ सत्ताईस में, ठीक है। सही जवाब दा होगा। अगला प्रश्न है कि फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित गुलाम विभाग को किस नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको जाना जाता है दीवान बंदगान के नाम से। The number सही जवाब होगा। अगला कि तारीख ए फिरोज शाही का लेखक कौन है, ठीक है। तारीख ए फिरोज शाही, ठीक है, पुस्तक है जिसके जो रचनाकार हैं, जो लेखक हैं, उनका नाम है बरनी। सही जवाब आ होगा। अगला कि दीवान ए आमिर को ही विभाग की स्थापना की गई है। दीवान ए आमिर को ही विभाग की स्थापना की गई है, किसने की है? तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब होगा मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है। अगला है कि किस सुल्तान ने दो आब में कर वृद्धि की है, यानी कि टैक्स की वृद्धि की है, ठीक है। तो उसका नाम है, ध्यान रखेंगे, मोहम्मद बिन तुगलक। The number सही जवाब होगा। अगला है कि बरीद कौन थे? तो बरीद जो थे, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। जो बरीद थे वो गुप्तचर अधिकारी थे, इसलिए सही जवाब इसका हो जाएगा the number, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और पिछले वर्षों 2022 में पूछे भी गए थे और इस बार भी संभावना है कि आ सकते हैं। तो ये पूरी की पूरी पीडीएफ अगर आपको आंसर सहित चाहिए तो आप लोग हमारे टेलीग्राम व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा और व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ज्वाइन होने के बाद आप हमें पर्सनल मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें BA second semester जो मध्यकालीन यानी कि Medieval History है उसकी पीडीएफ सेंड कर दीजिए विथ आंसर, तो हम आपको सेंड कर देंगे, तो तैयारी कर लीजिएगा। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं और नई वीडियो के साथ। जय हिंद।